हेलो दोस्तों वेलकम बैक टो चैनल जोब अपडेट्स चोन दोस्तों मैं आज आवलोगे लिए लेक रहा हूँ एक और नई जोब वेकेंशी अपडेट्स जो क्या आया है नई बेली लिगनेट कर्परेशन लिमिटेड की तरब से जियां दोस्तों यहां पर NLC ने एक नोटि क्या रहेगा सबको हम डिटेल्स में देखते हैं तो दोस्तों अगर हमार चैनल पर नौए हो चैनल को जरू सब्सक्राइब करें और बेल आगन विद्वास दीजिए ताकि ऐसे नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके तो बात करेंशी की यहां पर टोटाल वेकेंशी ह सब्सक्राइब 955 जो कि चारोव डिपेंड डिपेंड पोस्त के लिए आया है तो पहला जो रहेगा आपका ट्रेड अपेंटिस के लिए रहेगा जिसमें आपका फिटर, टर्नर, वेल्डर, मेकानिक, मोटर, डिजल, ट्रक्टर यह तिनों के लिए रहेगा देन इंढेरिंग, टर्न आपनिफिसुं मेक्कानिकाल इंजिनियरिंग, सिब्सक्राइस, ट्रक्ट्रेश याहां पे आपका आपका वने नॉन इंजिनियरिंग यानेंग बेक्ड यानेरिंग यानिक्टीrences यानेस की Computer Application, BCA, Business Administration, BBA, then Next is Geology, तो यह था Non-Engineering Appendish के लिए Then चौथा है Technician और Diploma Appendish, यहाँ पर आपका Mechanical Engineering, Electrical and Electronics, Civil, Instrumentation, Mining, Computer Science and Engineering, then Last is Electronics and Communication Engineering तो यह था दोस्तो टोटल 955 पोस्ट का जो Distribution यह सारे पोस्ट के लिए Then Next है जो हमारा Educational Qualification, तो इसमें आपका ITI, Diploma, Degree, B, B, T, तो यह अलग-अलग Vacancy के लिए अलग-अलग आपका Educational Qualification मागा गया है Then Selection Process की बात करें, तो यहाँ पर आपका कोई भी एक्जामिशन नहीं हो गया क्योंकि एक Appendix पोस्ट है तो आपको Academic Mark के हिसाब से Shortlist किया जाएगा Then आपका Document Verification किया जाएगा, Then उसके बाद आपका Selection किया जाएगा Then Salary की बात करें, Trade Appendix के लिए आपको 8,766 रुपीश दे लेकर 10,019 रुपीश तक आपका स्टाइपेंड रहता है Then Non Engineering Appendix के लिए 12,524 और Engineering Casual Appendix के लिए 15,020 जो का हमारा Appendix के अंदर जो हमारा गौर्मेंट ने डिसेट किया है वह आपको मिल जाएगा और यहां पर Non Engineering के लिए 12,524 यह आपका जो स्टाइपेंड रहे गया Then यहां पर यह application आपका नेल रहे गया कोई भी application की नेल रहे गया Then हाम सबसे important जो की date की बात करें जो application शूरू हो रहा है वह 10 अगस्ट शूरू हो चुका है और आपका जो closing date यानि कि जो last date रहे गया Online के लिए वह 24 अगस्ट रहे गया और आपका जो offline के लिए last date रहे गया वह 21st अगस्ट रहे गया अगर आप online apply करते हो तो 24 और offline करते हो तो 31st आपका last date रहे गया इससे पहले आपको apply कर लेना है तो दोस्तो अगर आप eligible हो और interested हो इस vacancy के लिए तो आपके इनके official website www.nlcindia.com आप वहां पे जाके इनको apply कर सकते है तो दोस्तो ये था NLC के जितने भी important points तो दोस्तो आपसा गरता हूं ये पेकेंजी सब आपको पसंद आई होगी और apply भी आप जरूर कर लेना तो मिलते है अगलेक नई जो पेकेंजी के अपडेटी साथ धन्यवाद उन्यवाद